के बारे में पढ़ेंगे कि त्रिभुज किसे कहते हैं। तो तीन सरल रेखाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। त्रिभुज में तीन भुजाएँ होती हैं, इसमें तीन कोण होते हैं। यहाँ पर त्रिभुज ए बी सी बनाया गया है, इसमें A B B C A C ये तीन भुजाएँ हैं और तीन कोण हैं। अब कोण को हम एक नाम से भी पुकार सकते हैं और तीन नामों से भी पुकारते हैं। तो जैसे कोण ए है, इसको कोण ए भी कह सकते हैं या बी ए सी कह सकते हैं। कोण बी है, बी को ए बी सी या एक अक्षर से कोण बी कहते हैं और कोण सी को एक अक्षर से सी कोण और बी सी ए कह सकते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे सर्वांग समता के बारे में कि सर्वांग समता किसे कहते हैं। दो त्रिभुज जब एक के ऊपर दूसरे को ढक लें, दूसरे को रखें और पूरा पूरा ढक लें, तो ऐसे त्रिभुजों को हम लोग कहते हैं सर्वांगसम। जैसे मान लीजिए कोई पत्ती है, पेड़ की पत्ती है किसी पौधे की, उस एक पत्ती के ऊपर दूसरी पत्ती को रख दें और पूरा पूरा ढक लें, तो हम कहेंगे दोनों जो है पत्तियाँ सर्वांगसम है। सर्वांगसम का मतलब सभी अंग बराबर हैं, यानी वो पूरा पूरा एक दूसरे को ढक लेगा। तो जब दो त्रिभुज सर्वांगसम हो जाते हैं तो उनकी सभी भुजाएँ बराबर हो जाती हैं और सभी कोण बराबर होते हैं और उनका क्षेत्रफल भी बराबर होता है। इस सर्वांग समता को चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। दो नीचे लाइनें बराबर की तरह है और एक ऊपर लाइन टेढ़ी होती है। जैसे त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर हमने दिखाया है, तो इसमें से तीन भुजाएँ हैं, A B B C C A, और दूसरा त्रिभुज पी क्यू आर है, उसमें पी क्यू, क्यू आर और पी आर है। तो अगर ये ए बी सी त्रिभुज पी क्यू आर के सर्वांगसम है, मान लिया जाए उसमें ए बी भुजा पी क्यू के बराबर है और बी सी क्यू आर के बराबर है, ए सी पी आर के बराबर है, तो इसको हम कहेंगे सर्वांगसम है। जब सर्वांगसम हो जाएगा तो कोण ए पी के बराबर हो जाएगा, बी क्यू के बराबर हो जाएगा और सी कोण आर के बराबर हो जाएगा। इसको आप लोग समझ लें, पढ़ें और ध्यान दें।